बिस्मिल्लाइ रख्मान आहीम असलाम अलेकुम स्टूडेंट आज हम करने लगे हैं क्वेस्चन नम्बर 6 का पार्ट बी अक्सराइट 10.2 बी में वो कहता है के 6 का बी पार्ट हम करने लगे हैं वो कहता है इक नर्स की बात कर रहा है के वो इंजेक्शन जो है लगाती है पैलसिलीन के उसका जो टाइम है वो नोर्मली डिस्ट्रिबूटेड किया गया है let's x is equal to time required by a nurse a nurse is normally distributed is normally distributed त्रिडिटिड रही कह है अब उसने क्या क्या करना with the mean of µ is equal to 30 seconds and with strength deviation of sigma 10 seconds mean भी उसने देदीया सिग्मा जो वो है 10 सेकंड में दोनों ठीक है इंको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों की यूनिट जो है वो सेम अब उसने का अब आपने देखा होगा फरस्ट यह मैं अपने पड़े होगे अगर किसी तरह अपने डंग से पड़े हैं को टाइल डिसाइल एंड उसके बाद होते हैं परसंटाइल ठीक है इस पर मैं बात नहीं करूंगा यह कुछ ज्यादा मुपसल हो जाएगा मैं डिरेक्ट अपने ले परसंटाइल टेंथ परसंटाइल होता है ना वो हंड्रेड में से टेन परसंट होता है ठीक है परसंटाइल की बात हो रही है वो टेन परसंट होता है पी ओफ एक्स लेस देन पी टेन परसंटाइल को टेंथ परसंटाइल को जो है मैंने डोनेट कर दिया है किसे पी टैन से ठीक है उसके बाद हम इसे डारेक्ट हम एन लेसे देन का साइंस यूज क्योंकि यह को डिरेक्ट फाई ओफ पी हो जाएगा जब स्टेंट नोर्म डिस्टिबिशन में करेंगे हमने फाई में ही कनवर्ट करना होता है मैं अब स्टेंट नोर्म रेक्ट में करेंगे ठीक है लेसे देन पी टैन में से म्यूज मैस करतें गे डिवाइड करतेंगे सिग्मा पर इस एगल तैन परसंत और पॉंट वन लिख सकते है ठीक है अब यह standard normal variable हो गया z less than p10 mu है 30 divided by sigma है 10 is equal to 0.10 जब less than की बात आज़ा है तो आपको पता है direct लिख देते हैं 5 of a यह कितना है p10 minus 30 divided by 10 is equal to 0.10 let's change पर आते हूं 5 आपको बता है दुछी तरफ जाकर inverse हो जाएगा ठीक है 5 इदर आया inverse हो जाएगा 0.10 इदर आजाएगा हमारे पास 10 minus mu जो है 30 था 10 standard deviation था ठीक है 5 inverse 0.1 का अब आपने find करना है 0.10 के row में देखना है और 00 के नीचे देखना है आपको मिल जाएगा मेरे पास जो value required मिल रही है वो है मारे पास required value है है minus 1.2816 ठीक है अब आपने 10 को इसे multiply कर देना है ठीक है इदर जाएगा और 30 को आपने plus कर देना है मैं 10 को multiply करके 30 plus कर देता हूँ तो मेरे पास जो direct answer आ रहा है 17.184 इसने कुछ fix करके लिखा है आप fix ना भी करें तो भी कोई बात ने 17.2 आ जाएगा वो पिछे वाला इस फाइव या फाइव से बढ़ा है इसी तरह इसका मैं दूसरा पार्ड करता हूँ 19 पर्सेंटाइल सेकंड करता हूँ 19 पर्सेंटाइल ठीक है 20 पर्सेंटाइल की बात हो रही है तो P of X less than 19 पर्सेंटाइल ये P 90 ले लेते हैं इस इकल टू आपको पर्सेंटाइल होता है वो पर्सेंटेज में होता है X-μU divided by σ less than P90-μU divided by σ P into Z less than P90-μU 30 divided by σ 10 is equal to 0.90 अब डारेक्ट फाई यूज करेंगे क्योंकि less than का साइन यूज हुआ है डिवाइड 10 पर करेंगे यह पॉइट 9 फाई दर्या के इन्वर्स हो जाएगा क्योंकि आप जानते हैं P90-30 डिवाइड बे 10 फाई दर्या के इन्वर्स पॉइट 9 0 ठीक है पॉइट 9 0 की लाइन में देखना है अपने रो में और 00 के कालम के नीचे हैं आपको डारेक्ट वैल्यू मिल जाएगे मेरे पास जो आ रही है वो है 1.2816 ठीक है आपने इदर मल्टिप्राइड कर दें 10 से इसे डिवाइड प्लस कर दें 30 तो आपके पास P90 की वैल्यू आ जागी 10 से मल्टिप्लाइड करता हूं और 30 प्लस कर देते हैं तो आरह 42.816 ठीक है यही हमें रुकाइड था बाकी भी इंशाल्ला नेक्स वीडियो में करेंगे झाल्ला यही है 4 झाल झाल